शिवम शिवम जी हमारे सा जुड़ गए हैं शिवम त्यागी जी पहले तो आपको बधाई अभी तक के रुज़ानों के मुताबिक तीन राज्यों में आपकी सरकार वंती नजर आ रही है लेकिन सूप्रिया स्रीनेज जी मोदी जी को इसका क्रेडिट नहीं दे रही है सूप्रिया स्रीनेज जी से यह हम उम्मीद भी नहीं कर सकते कि वो इस जीत का क्रेडिट मोदी जी को दे आखिरकार उन से तो यह उमीद नहीं की जा सकती लेकिन मत पढ़िये आप चकर में कोई नहीं है टकर में आदर्निय प्रधान मंत्री जी का चेहरा आदर्निय प्रधान मंत्री जी की नीती आदर्निय ग्रह मंत्री जी का मैनेजमेंट तमाम तरह की बाते उठी थी कि मिनिस्टर्स को उतार रहे हैं, सांसदों को उतार रहे हैं, भारतिये जंता पाटी डरी हुई है और नजाने क्या-क्या अब से तीन महीने पहले के उपीनियन पोल्स देखे तो उसमें साफ साफ आता था नजर और लोग कहते थे कि भारतिये जंता पाटी 50 का आखड़ा भी पार कर ले तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी मध्यप्रदेश में Anti-incumbency से pro-incumbency को कैसे convert किया जाता है, राजनीतिक management किसे कहते हैं, čeहरा किसे कहते हैं, मुझे लगता है देश देख ले 2024 का एक छोटा सा ये trailer है, आने वाले समय में क्या होने वाला है ये देश जांता है度 मैं तो सिर्फ यह कहना चाहूँगा कि तमाम सारी चीजें करने के बाद, तमाम मेहनत के बाद अगर यह हाल है तो आने वाले समय में 24 में क्या होगा यह देश देखेगा लेकिन इससे भी महतुपूर्ण विशह यह है कि 18 साल की सरकार के बाद भी अगर भारती जंता पार्टी मध्य प्रदेश में इतने प्रचंड बहुमत के साथ आती है तो यह दिखाता है कि कहीं ना कहीं भारती जंता पार्टी और कहीं ना कहीं जिस तरह की चीजें और जिस तरह की नीतियां रही और जितनी भी हमारी पॉलिसी रही वो बेहत शांदार रही, सक्सेस्पूल रही सुप्रिया जी, अगर राजस्थान की बात की जाये या च्हतिजगर की बात की जाये तो दोनों जगा कॉंग्रस की सरकार और अभी नंबर ये बता रहा है कि दोनों जगा से कॉंग्रस की विदाई हो रही है। मैं आपको बताती हूँ मैंने जैसा कि कहा कि राजस्थान में इन नंबर्स के बावजूद मुझे लगता हम इससे थोड़ा बेहतर करेंगे और राजस्थान में मैं फिर भी खुश हूँ क्योंकि ये काफी दश्कों में हमारा बेस्ट प्रदर्शन रहा है as incumbent तो ये pro-incumbency भले ना हो for a government लेकिन ये हमारी योजनाओ को सराने का काम जरूर हुआ है हमारे 20 या 30 पर नंबर चले जाते थे वो हमारे late 70s और early 80s में ये बड़ी बात है ये योजनाओ का ही effect है और 36 गण में जैसा कि मैंने का मेरे नंबर बता रहे हैं कि हम सरकार बना रहे है जो हमारा internal assessment है तो उसको मैं प्रो-िंकम्बेंसी मान कर ही चलूगी तेलंगाना में एक रीजिनल पार्टी को हरा कर जीतना भारती राजनीती में बड़ी बात है ऐसा कम हुआ है और तेलंगाना में ये हो रहा है इस बात को मैं सहर्श स्विकार करती हूं जनादेश को और मैं खुश हो क के बारे में और राजिस्थान के बारे में जो कहा है और तेलंगाना के बारे में जो कहा है मोटे तौर पर मैं आपसे सहमत हूं मैं मद्यपरदेश के बारे में जानना चाहता हूं मद्यपरदेश में शुरू में ये चवी बन रही थी कि वहां की जनता परिवर्तन चाहती ह मेरे उपर भी उसकी ये छबी थी परिवर्तन चाहती है लेकिन धीरे धीरे देखा ये गया कि वहां कॉंग्रेस ने अपनी प्रचार मुहिम में प्रचार नामक चीज को तकरीवन अंतर ध्यान कर दिया तकरीवन लुप्त कर दिया जितना भारती अंता पार्टी का सुविवस दिया सकती कि हमारी सरकार चुराई गई ज़ड़ गई वहां पर कॉंग्रेस रणनीती के प्रशन पर 18 साल पुरानी सरकार जिसके खिलाब एंटी इंकममेंसी दिखाई पड़ दई थी थकाई पड़ दई थी वहां पर इतनी बुरी तरीके से कॉंग्रेस हार रही है इसके बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल कि अपनी हार को जन्ता को तने तलीनता से नहीं बताया, वह कहा जाने लगता है बहुत सारे फैक्टर होते हैं लेकिन मध्यपरदेश इंडी डिसपोइंटिंग है और इसलिए भी क्योंकि वहां पर इसा प्रतीत होता था कि लोग परीवर्थन चाहते हैं और परिवर्थन ही हुआ और बड़े मार्जिन से नहीं हुआ इसका मैं जनादेश का मैं स्वागत करती हूं मतलब क्या कर सकते इसके बारे में लेकिन यह बात यह सच है कि on ground जो feedback था वो जो हो रहा उससे बहुत अलग था ABP News आपको रखे आगे